Hello students, welcome to this lecture. I am Bhagwan ji Kurmi. तो स्टूडेंट्स, इसके पहले वाला लेक्चर जो मैंने आ, आ, Class-9 का साइंस का जो चैप्टर 8 है मोशन स्टार्ट कर चुका था, ये लेक्चर नंबर 2 है। ठीक है, अब लेक्चर 1 जो है, लेक्चर 1 में मैंने आपको क्या पढ़ाया है वो मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। और जिनने अभी लेक्चर 1 नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक सेंड कर दूँगा, तो आप उस लिंक पर जाकर जो है सबसे पहले तो चैप्टर जो 8 है उसका लेक्चर नंबर 1 अटेम्प्ट करें, ताकि ये चीज़ आपको और अच्छे से समझ में आ जाए लेक्चर 2 में। तो लेक्चर 1 में हमने पढ़ा था कि रेस्ट क्या होता है, मोशन क्या होता है, बेसिक चीज़ बताई थी मैंने, रेस्ट और मोशन। ध्यान से सुनना, रेस्ट और मोशन क्या होता है, क्योंकि चैप्टर का नाम है मोशन, तो मोशन तो हमें समझना ही है, साथ ही साथ हमें ये पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली रेस्ट भी क्या होता है। समझ रहे हैं ना बात को। तो आज हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे uniform and Non-Unifom Motion. Uniform and Non-Unifom Motion यहाँ पे आज हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं इस लेक्चर में, ठीक है ना। सो यहाँ पे सबसे पहले तो आता है यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है, एग्जैक्टली यूनिफॉर्म मोशन क्या है, समझ रहे हैं ना बात को। तो when a body travel equal distance in equal interval of time then the motion is said to be uniform motion. ध्यान से सुनेंगे। अब कई बच्चे जो सोच रहे होंगे कि ये क्या बोल दिया। When a body travel equal distance in equal interval of time then the motion is said to be uniform motion. अब ध्यान से सुने, मैं आपको 3 स्टॉप देता हूँ, 1 2 3 4, ठीक है ना, ए बी सी डी। मैंने कहा 3 ऐसे पॉइंट्स हैं, 4 ऐसे पॉइंट्स हैं जिनकी बीच की डिस्टेंस 1 किलोमीटर है। कितनी है? 1 किलोमीटर। यहाँ पे भी 1 किलोमीटर है, यहाँ पे भी 1 किलोमीटर है। अब समझना बात को, मैं यूनिफॉर्म मोशन एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो हमें तीन ऐसे जो है, चार ऐसे पॉइंट दिए थे जिनके बीच की जो डिस्टेंस थी वो 1 किलोमीटर, 1 किलोमीटर, 1 किलोमीटर थी। जब कोई बंदा यहाँ से यहाँ ट्रेवल किया उसने ए पॉइंट से बी पॉइंट पे जब वो पहुँचा तो उसको मान लो मैंने कहा कि उसको 30 मिनट लगा। कितना मिनट लगा? 30 मिनट लगा। जब बी से सी गया तब भी 30 मिनट लगा, और सी से डी पे गया तब भी 30 मिनट लगा। इसका मतलब ये है कि उसको हर एक same distance, equal distance same time में कवर कर रहा है। दैट मीन्स उसकी जो क्या है मोशन जो है वो यूनिफॉर्म मोशन हुआ। कौन सा मोशन हुआ? यूनिफॉर्म मोशन हुआ। नहीं आया समझ? मैं एक और एग्जाम्पल से आपको एक्सप्लेन करता हूँ।
जैसे आप जब दौड़ रहे हैं, कोई दो बंदा है वो दौड़ रहे हैं, उनको ठीक है ए पॉइंट पे थे, ठीक है ए और बी पॉइंट पे थे, उनको सी और डी पॉइंट पे पहुंचना है, तो उसको पहुँचने के लिए दोनों को सेम टाइम लगा, तो क्या हुआ, दोनों का जो मोशन है वो यूनिफॉर्म हुआ। क्यों? क्योंकि वो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस जो है कवर कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा आपका यूनिफॉर्म मोशन हो जाएगा। Is it clear? अब हम बात करते हैं यहाँ पे Non-Unifom Motion की। In this type of motion the body will travel unequal distance in equal interval of time. मैंने कहा थर्टी मिनट, थर्टी मिनट दो लोगों के पास हैं ए और बी के। जब मैंने इनको बोला कि आपको कवर करना है डिस्टेंस, तो क्या हुआ, टाइम इंटरवल दोनों को सेम मिला था, लेकिन एक ने डिस्टेंस ज़्यादा कवर करी और एक ने डिस्टेंस कम कवर करी। या फिर मैं कहूँ कि वही एग्जाम्पल एक दो तीन स्टॉप थी, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक तीस मिनट में मान लो उसने तीस मिनट में मान लो मैंने कहा कि उसने 500 मीटर डिस्टेंस कवर करी, और वही तीस मिनट में उसने जो है यहाँ पे मान लो मैंने कहा कि 800 मीटर डिस्टेंस कवर करी। या फिर एक और अच्छा एग्जाम्पल आपको बता सकते हैं कि जहाँ क्या नहीं होता है, आपके ट्रैफिक नहीं होगा, तो आप क्या करेंगे, ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर पाएँगे ना टाइम उसी उतने ही टाइम में, तीस मिनट में ही सपोज, ठीक है ना। और अगर ट्रैफिक बिल्कुल नहीं होगा तो आप तीस मिनट में बहुत ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर लेंगे, और ट्रैफिक होगा तो वही तीस मिनट में हो सकता है आप बहुत कम डिस्टेंस कवर कर पाओ। तो ये क्या है, Non-Unifom Motion होता है। क्या होता है, Non-Unifom Motion. In this type of motion the body will be travel unequal distance in equal interval of time, ठीक है। Continuous increase in slope curve indicate accelerated Non-Unifom Motion. ये क्या है, एक्सेलरेटेड Non-Unifom Motion, और ये क्या है, deaccelerated Non-Unifom Motion. Is it clear? ठीक है। सो यहाँ पे आगे हम देखेंगे कि दो टाइप के मोशन होते हैं। एक तो होता है accelerated motion, when a motion of a body is increase with time. Motion क्या हो, टाइम के रिस्पेक्ट में उसका मोशन इंक्रीज हो। मोशन कैसा हो, इंक्रीज हो। कैसा हो, इंक्रीज, ठीक है। तो वो क्या होता है, accelerated increasing motion, accelerated motion कह सकते हैं उसको। क्या कहेंगे, एक्सेलरेटेड मोशन कहेंगे। समझ रहे हैं ना बात को, क्या कहेंगे, इन एक्सेलरेटेड मोशन कहेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट चीज जो आती है वो डी एक्सेलरेटेड मोशन होता है। डी एक्सेलरेटेड क्या है, when a motion of a body is decrease with time, मतलब मोशन जो है वो कम हो रहा है। मोशन क्या हो रहा है यहाँ पे, कम हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, तो इसका मतलब क्या होगा, डी एक्सेलरेटेड मोशन होगा। क्या होगा, डी एक्सेलरेटेड मोशन होगा। सभी को इतना क्लियर है, हाँ या ना, समझ रहे हैं ना बात को।
तो यहाँ तक हमने क्या देखा कि यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है, Non-Unifom क्या होते हैं और type of Non-Unifom Motion यहाँ पे हमने समझे, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे स्पीड और डिस्टेंस, स्पीड और वेलोसिटी के साथ। तब तक इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आने वाली वीडियोस आपको अच्छे से समझ में आ पाएँ, ठीक है। और अभी तक जिनने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आने वाली वीडियोस की लिंक आप तक ऑटोमेटिकली पहुंच पाए। Thank you, have a nice day.